हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। जैसे आपको पता है कि हमने electrostatics का कल शुरुआत कर दी थी और electrostatics के वैसे लेक्चर तो हमारा सेकंड है ले-, बेटा, लेकिन क्वेश्चन हमारा फर्स्ट है। और आज का अगर आप, अगर आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया तो कल से सिर्फ यहाँ पे क्या होगा, स्पीयर के बजाय क्या आएगा, सिलेंडर आएगा, फिर एनी शेप आएगा, यानी एक एक्सप्रेशन पे ही डिपेंडेंट रहने वाले हम आगे के दो से तीन एक्सप्रेशन अब क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, आसान एक्सप्रेशन है। ज्यादा से ज्यादा हमारे, हमें समझने के लिए इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का और Gauss theorem का फॉर्मूला हमें याद रखना है, बाकी कुछ भी हमें याद करने की जरूरत नहीं है बेटा। तो एक बार क्या करते हैं, बस कल का हमारा Gauss theorem रिपीट करते हैं, that electric field flux can be given by Q divided by क्या हो गया था हमारा एप्सिलॉन जीरो। ये क्या था हमारा Gauss theorem. अब इस Gauss theorem को लेके हमारे, हमें पूछा क्या गया है, देखिए क्वेश्चन। ये क्वेश्चन हमारे लिए तीन मार्क का क्वेश्चन है जो बहुत बार एग्जाम में आ सकता है। और अब जब हमारा electrostatics इतना सब कुछ रिड्यूस हो चुका है तो इस क्वेश्चन की ज्यादा से ज्यादा जिम्मेदारी हो जाती है कि हमें क्वेश्चन एग्जाम में आ सके। तो देखिए हमें क्या दिया गया है, that expression for electric field intensity due to a uniformly charged hollow sphere और स्फेरिकल शेल। नहीं समझा है क्वेश्चन क्या है कि एक्सप्रेशन किसके बारे में है। तो एक्सप्रेशन आप इसे पकड़ लीजिए, मैं यहां पे एक डायग्राम निकालूंगा तब आप इसे अच्छे से समझ सकते हैं। समझ लीजिए हमारे पास, हमारे पास एक स्पीयर है, समझ में आ गया। एक क्या निकाल लिया हमने, स्पीयर। अच्छा निकालते हैं, एक मिनट, हमने क्या किया, एक स्पीयर निकाल लिया। अब इस स्पीयर से समझ लीजिए इस स्पीयर की रेडियस कितनी है, कैपिटल आर, और वो कैसा स्पीयर कहा गया है, charged sphere है। तो हमने क्या कर लिया, इस स्पीयर को सब तरफ से पॉजिटिवली चार्ज्ड कर लिया। समझ में आ गया बेटा क्या है, तो पॉजिटिवली charged sphere है। तो अब हमारे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, expression for electric field intensity due to uniformly charged sphere. हो गया। तो यहां में पूछा गया है कि इस स्पीयर के वजह से अगर हमने यहां पे एक पॉइंट पकड़ लिया, जिस पॉइंट का कह लिया नाम हमने क्या कह लिया, पी है, तो इस स्पीयर की वजह से इस पॉइंट पी पे कितनी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी होगी ये हमें पूछा गया है। हो गया, यानी हमें पूछा गया है इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी क्या होगी, कहां पे, at a point P which is outside a charge conducting sphere. Question समझ में आ गया बेटा आपको क्या करना है कि expression for electric field intensity due to uniformly charged hollow sphere और स्फेरिकल शेल, शेल वो भी कैसा है, स्फेरिकल ही है। तो ये हमें पूछा गया है कि पॉइंट पी पे electric field intensity क्या होगी। तो इसका आंसर निकालने के लिए हम जब आंसर क्रिएट करेंगे तो हमारा एक्सप्रेशन कैसे क्रिएट होगा, पूरा हम Gauss theorem यूज करेंगे, दूसरा हम कुछ भी यूज नहीं करेंगे। मैं आपको इतनी आसान ट्रिक बताऊंगा कि जिससे एक्सप्रेशन चार मार्क का एक्सप्रेशन हम आसानी से निकाल सकते हैं। और आप कितने सेकंड में निकालेंगे? ज्यादा से ज्यादा पांच सेकंड में। तो क्वेश्चन समझ में आ गया बेटा पहले आपको। तो अब एक बार हम आंसर की तरफ जाते हैं। उससे पहले आपको क्या करना है, क्वेश्चन आपको नोटबुक में लिख लेना है। यानी मैं अब क्वेश्चन के लिए हमारी जगह क्या करना नहीं, वेस्ट नहीं करूंगा। हम यहाँ पे डायग्राम निकालने वाले हैं तो क्वेश्चन यही है। अब हम, मैं इसका क्या करूंगा, सीधा सीधा आंसर ही निकालूंगा। अब देखिए, पहले मैं रफ आपको इक्वेशन निकाल के बताऊंगा। समझ लीजिए पॉइंट पी का डिस्टेंस सेंटर से कितना है, स्मॉल are है। पॉइंट पी का डिस्टेंस कितना है, स्मॉल are. अब हम एक ये कह सकते हैं कि ये जो सेंटर, ये जो अंदर का स्फीयर है, ये सब तरफ अपनी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी क्या कर रहा है, अप्लाई कर रहा है। यहां पर अप्लाई कर रहा है, इधर अप्लाई कर रहा है, इस डायरेक्शन में क्या कर रहा है, अप्लाई कर रहा है। और अगर हमारा पॉइंट पी यहां पे है तो हम ये ऐसा कह सकते हैं कि पॉइंट पी पे इंटेंसिटी होते ही एक पूरे स्फीयर के बाहर एक आउटर स्फीयर भी क्या है, प्रेजेंट है। हो गया, एक आउटर स्फीयर भी क्या होगा बेटा, प्रेजेंट होगा, जिससे क्या हो सकता है, हम क्या कह सकते हैं कि इस आउटर स्फीयर पे भी क्या एक्ट हो रहा है, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एक्ट हो रही है। आपको डायग्राम समझ में आ रही है? तो हम क्या कंसीडर करेंगे, ऐसे अगर हमारे पास डायग्राम हो तो देखिए बेटा डायग्राम क्या बनी है हमारी। ये हमारा इनर स्फीयर है, जो कैसा स्फीयर है, charged sphere है। और इस charged sphere के बाहर हमने यहाँ पे एक पॉइंट पी रखा था। अब आप कहेंगे सर ये रेड कलर का डॉटेड स्फीयर क्यों निकाला? क्योंकि बेटा ये जो अंदर का स्फीयर है उसके, उसके जरिए सब तरफ इंटेंसिटी एक्ट हो सकती है ना। यानी अगर समझ लीजिए अंदर का स्फीयर है तो यहां पे भी इंटेंसिटी एक्ट होगी, यहां पे भी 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 एक्ट होगी, यहां, यहां पे भी एक्ट होगी। तो सब तरफ क्या एक्ट होगा, इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी एक्ट होगा। तो उसमें से हमने कौन सा पॉइंट निकला है, पी निकला है। और पॉइंट पी का डिस्टेंस कितना है, स्मॉल are. ये समझ में आ गया? यानी हम पॉइंट पी को यहां पे अगर हमने एक ऐसा सरफेस बना दिया तो हम इस एरिया को क्या निकाल सकते हैं, डीएस। डीएस यानी कैसा, हमने कल निकाला था डीएस यानी कौन सा एरिया, स्मॉलर एरिया। अगर आपको डायग्राम समझ गई है बेटा तो मैं आपको जो बताने वाला हूं वो आपके लिए बहुत ही आसान चीज है। समझ में आएगा आगे आपको डायग्राम। ये जो है कौन सा स्फीयर है, अंदरूनी स्फीयर है। अब हम क्या निकालेंगे, क्या करेंगे, देखिए हमें निकालनी है इस पॉइंट की electric intensity is equals to क्या हो गया हमारा क्वेश्चन मार्क। अब हम क्या करेंगे, Electric Flux निकालेंगे। Electric flux, और Electric Flux हम दो तरीकों से निकालेंगे। एक Electric Flux निकालेंगे with the by Gauss theorem, ये मैं ट्रिक बता रहा हूं आपको। हम क्या निकालेंगे? Gauss theorem से electric flux निकालेंगे और दूसरी साइड को हम electric flux निकालेंगे बाय द डेफिनेशन। समझ में आ रहा है? ये आपका ट्रिक है, यानी ये अगर समझ में आ गया तो आपका आंसर आ गया। Electric flux निकालेंगे by Gauss theorem by definition. अब by Gauss theorem electric flux का फॉर्मूला क्या है? Phi is equals to Q upon क्या हो गया? Epsilon zero. Net electric flux enclosed by the surface is given by number of charges divided by epsilon zero. ये हो गया हमारा Gauss theorem के हिसाब से। और बाय डेफिनेशन क्या है? अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन हम electric flux के लिए क्या कह सकते हैं? That electric intensity is equals to electric flux upon क्या हो सकता है? डीएस। यानी phi is equals to E multiplied by क्या होगा? डीएस। आ गया समझ में? यानी हम क्या कह सकते हैं यहां पे, यहां पे phi is equals to integration of E multiplied by ds, कौन सा? क्लोज लूप का। दो एक्सप्रेशन आ गया हमारे पास, आ गया। ई क्या है? Electric intensity. हम दोनों को अगर कंपेयर करेंगे तो आंसर मिल जाएगा बेटा। देखिए फाई फाई दोनों तरफ सेम है, हमें अगर कंपेयर कर लिया Q upon epsilon zero is equals to E, electric intensity constant है, इंटू इंटीग्रेशन ऑफ क्या होगा? डीएस। आ गया इंटीग्रेशन ऑफ डीएस। यहां से एक्सप्रेशन बनाऊंगा, डायरेक्ट आंसर बनाऊंगा मैं। क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, हमें किसकी वैल्यू निकालनी है? ई की। तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएस कौन सा शेप है यहाँ पे? स्फेरिकल। इंटीग्रेशन स्फीयर, स्फीयर का एरिया क्या होता है? फोर पाई आर स्क्वायर. तो हम यहां पे क्या लिख सकते हैं? That Q upon epsilon zero, आ गया, एक minute, that Q upon epsilon zero is equals to E multiplied by कितना हो गया? फोर पाई आर स्क्वायर. हो गया ना फॉर्मूला, एक्सप्रेशन हो गया। फोर पाई आर स्क्वायर कहां पे जाएगा? डिनोमिनेटर में, यानी E is equals to Q upon four pi R square into कितना हो गया? Epsilon zero. इसे कैसे लिख सकते हैं? One upon four pi epsilon zero Q upon R square, ताकि ये आसानी से हम समझ में ले सके। एक्सप्रेशन समझ में आ गया आपको कि हमें करना क्या है। ये हमारी प्रोसेस है। हम किसके लिए वैल्यू निकालेंगे? Electric flux के लिए वैल्यू निकालेंगे। और उस electric flux के लिए वैल्यू निकालते हुए हम बस क्या करेंगे, सर्च करेंगे कि वैल्यू कहां से निकलेगी। पहली वैल्यू निकलेगी हमारी Gauss theorem से, जो फॉर्मूला का स्टेटमेंट ही है, और दूसरी वैल्यू हम निकालेंगे कहां से? डेफिनेशन से। और दोनों को कंपेयर कर लेंगे। और बस अब क्या करना है, अब जरा सिस्टमेटिकली उसे आंसर लिखना है। ये तो हमारी electric field intensity बन भी गई। अगर स्मॉल आर, स्मॉल आर कहां पे है? Small R is the radius of larger sphere. अगर ये पॉइंट पी यहां पे होगा ग्रीन कलर के स्फीयर पे, तो कौन कितना होगा? कैपिटल आर। स्मॉल आर के बदले क्या बनेगा? कैपिटल आर बनेगा, बनेगा ना। और अगर पॉइंट पी अंदर होगा तो इंटेंसिटी कितनी होगी? जीरो, क्योंकि चार्जिंग कहां से है? आउटर सरफेस से है, बाहर से चार्ज है स्फीयर, अंदर से चार्ज कहा गया है क्या? नहीं कहा गया है। तो हमें समझना यह चाहिए कि हमें दिया क्या गया है, कि हम किसका इस्तेमाल करके कैलकुलेशन कर सकते हैं। आपको समझ में आ गया हमने क्या किया? एक बार मैं फिर से रफ कैलकुलेशन करके बताता हूं, बाद में फेयर तो लिखना ही है। देखिए एक बार डायग्राम समझ लीजिए। ग्रीन कलर का स्फीयर है जो बाहर से कंप्लीटली चार्ज्ड है और उसके वजह से ये जो रेड कलर का सब स्ट्रक्चर है वो सब क्या फैली है? इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी। हमने कौन सा पॉइंट कंसीडर किया? P। हम पहले P की वैल्यू निकालेंगे कहां पे? डीएस पे, और वो डीएस इंटीग्रेट होगा कैसे? फोर पाई आर स्क्वायर से। समझ में आ गया? तो हम एक आसान चीज निकालेंगे और वो चीज निकालेंगे हम सिर्फ फाई। दिख रहा है? फाई, फाई यानी क्या बन गया हमारा? Electric flux. अब Electric Flux हम दो तरीकों से निकाल सकते हैं, एक है हमारे पास डेफिनेशन और एक है कौन सा थ्योरम? Gauss theorem. अब Gauss theorem क्या कहता है? That phi is equals to Q upon क्या बन गया? एप्सिलॉन जीरो। और दूसरी तरफ डेफिनेशन कहती है इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की कि फाई अपॉन क्या हो गया? डीएस। तो हमें यहां पे मिल गया phi is equals to integration of E multiplied by DS. Integration कहां से आया? क्योंकि हम पूरे सरफेस की बात कर रहे हैं, सिर्फ डीएस की बात नहीं कर रहे हैं। पूरे सरफेस के लिए हम इंटेंसिटी निकालेंगे। तो हम क्या कर सकते हैं? फॉर स्फीयर, हम ये दो फाई आ गए ना, बस ये दो फाई, एलएचएस क्या है? सेम है। आरएचएस को क्या करेंगे? कंपेयर करेंगे। तो कर लो compare, Q upon epsilon zero is equals to E into integration of क्या बन जाएगा? डीएस। ई क्यों नहीं निकला? क्योंकि E is electric intensity constant है। ये क्या है? इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, वैसे वो क्या है? कांस्टेंट। अगर किसी ने कह दिया कि सर ये डॉट प्रोडक्ट है, तो आप क्या लिखिए? Integration of E DS cos theta. तो बेटा आप एक बार देख लीजिए यहां पे अब कि ई में और इस सरफेस में एंगल कितना है? जीरो है। पॉइंट पी एंड सरफेस में एंगल कितना है? जीरो है। तो कॉस जीरो की वैल्यू कितनी है? वन। तो फिर से क्या बन गया? ई इंटू इंटीग्रेशन ऑफ क्या हो गया? डीएस। कॉस जीरो कितना है? वन है। तो कैसे भी आएगा तो आंसर सेम ही आएगा। और बस अब कंपेयर करना है बेटा, that Q upon epsilon zero is equals to E into integration of क्या होगा? डीएस। दोनों को कंपेयर कर लीजिए, यानी Q upon epsilon zero is equals to E into integration of DS कितना है? फोर पाई आर स्क्वायर। दोनों अच्छे से अगर लिखेंगे ये डिनोमिनेटर में आएगा तो क्या होगा? E is equals to Q upon epsilon zero one upon four pi R square. लेकिन one upon four pi R square लिखने से अच्छा क्या दिखेगा? One upon four pi epsilon zero Q upon R square.
बन गया क्यू अपॉन आर स्क्वायर। अब स्मॉल आर क्या है? Small r is the distance of point P. अगर पी इस सरफेस पे होता था तो स्मॉल आर की वैल्यू क्या हो जाती थी? कैपिटल आर। अगर अंदर होता था तो वैल्यू कितनी हो जाती थी? जीरो। आगे आपको समझ में? तो ये हमारा एक्सप्रेशन, ये हमारा फाइनल आंसर आएगा। हम इसको सिस्टमेटिकली लिखेंगे, अब सब मेरे साथ में ही लिखेंगे ताकि आपको समझ में भी आ जाए और पूरा स्ट्रक्चर आप क्लियर भी कर सकेंगे। आगे बेटा समझ में? बहुत ही आसान एक्सप्रेशन है, रोज हम यही काम करने वाले हैं। क्लियर हो गया सब? तो एक्सप्रेशन लिखते हैं पहले। एक बात हमेशा याद रखिए कि एक्सप्रेशन हमने पांच दस मिनट में बना भी लिया तो उसे लिखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और कैसा लिखना चाहिए ये भी मैं आपको अब बताने वाला हूं। हम इसके बाद में इसमें एक दो चीजें इंट्रोड्यूस भी कर सकते हैं। In terms of surface charge density भी हम इसे इंडिकेट कर सकते हैं, उसे भी मैं बताऊंगा एक बार। तो उसके लिए भी बने रहिए, कंप्लीट करेंगे। एक्सप्रेशन में आखिर में एक सिग्मा नाम की टर्म भी हम इस्तेमाल करेंगे जो इंपॉर्टेंट टर्म है। तो आप बस लिखते रहिए मेरे साथ में, डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसी की ऐसी आपको करनी है, बनानी है, ठीक है। तो हम इधर की साइड में ही लिखूंगा मैं, ज्यादा डायग्राम तो पूछूंगा ही नहीं, इधर के साइड में ही हमें दो तीन बार लिखना है। तो सब मेरे साथ में ही बने रहिए, क्योंकि नहीं तो पूरा वीडियो देख लीजिए और बाद में फिर से एक बार देखते हुए उसे लिख लीजिए, क्योंकि तीन मार्क के लिए एक्सप्रेशन कंफर्म मेरे हिसाब से आने ही वाला है। तो चलिए आंसर बनाते हैं for the expression at point P due to charge conducting sphere. देखिए पहले फेज में मैंने क्या कर लिया, पूरा थ्योरेटिकल स्ट्रक्चर क्या कर लिया, यहाँ पे लिख लिया है। तो देखिए हमें सबसे पहले क्या लिखना है, that R it is radius of conducting sphere which is charge uniformly, यहां पे आर हो गई। Consider point P which is just outside a charge conducting sphere at a distance of r from the center. देखिए हर चीज बहुत शांति से लिखना हमारा फर्ज बनता है। अब हमें क्या करना है और हमने क्या किया है, ये डॉटेड लाइंस क्यों है, ये पूरा स्फीयर हमने क्यों निकाला है और ये ई ई करके बाहर क्यों निकले हैं, तो उसके बारे में हमने लिखा कि to calculate electric intensity at a point P draw a Gaussian sphere. अब गॉसियन स्फीयर क्या, तो जहां Gauss theorem अप्लाई होगा उसे कहा गया गॉसियन सरफेस या Gaussian sphere. To calculate electric intensity at a point P, draw a Gaussian sphere taking radius r as a radius as shown in figure. ये जो डॉटेड लाइन से हमने निकाल दिया है ये हमारा गॉसियन स्फीयर है। And let ds be the small area around point P on that Gaussian surface. कि हम P पे कैलकुलेशन करने वाले हैं और P का एरिया हमने क्या कंसीडर कर लिया है, ds कंसीडर कर लिया है। तो due to symmetry and sphere being concentric, यानी एक आउटसाइड स्फीयर का भी सेंटर क्या है, यहाँ पे सेम सेंटर O अगर कंसीडर कर लिया तो दोनों का सेंटर क्या है, O ही है बेटा। तो हम क्या कह सकते हैं कि due to symmetry and spheres being concentric the electric field on each point of Gaussian surface is of same magnitude and it is outward. यानी क्या है, यानी यहां की ई अगर आउटवर्ड है तो यहां की भी ई कैसी है, आउटवर्ड ही है, यहां की भी ई कैसी है, आउटवर्ड ही है, इधर की भी ई कैसी है, आउटवर्ड ही है, और सबका मैग्नीट्यूड भी कैसा है, सेम है।
समझ में आ रहा है आपको कि हमने ये सब चीजें लिख ली। अब हम एक्सप्रेशन की तरफ ही जाने वाले हैं कि एक्सप्रेशन क्या है। थियोरेटिकल समझ में आ गया हमने क्या लिख लिया है। अब हम क्या करेंगे, आप इसे लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आगे बढ़ेंगे बाद में लिख लीजिए, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हमने यहाँ पे लिख ली है ताकि आगे हमें बहुत आसानी से कैलकुलेशन की जा सके। हम अब क्या करेंगे, गॉसियन Gauss theorem लगाएँगे और definition of magnetic flux, electric flux लेंगे और दोनों को कंपेयर कर लेंगे ताकि आपको आसानी से आंसर मिल जाएगा। तो समझ में आ रहा है दोस्तों? कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए, बताते रहिए कि मजा आ रहा है, हम आगे बढ़ते रहेंगे। सो Gauss theorem अप्लाई करते हैं और देखिए according to Gauss theorem equation क्या बनेगा। According to Gauss theorem total electric flux can be given as total charge upon epsilon zero. तो पहला इक्वेशन हमारा बन गया कि पॉइंट पी और एक गॉसियन सरफेस के लिए कंप्लीट electric flux कितनी है, phi is equals to Q upon epsilon zero. इसको क्या लिख लिया, इक्वेशन नंबर वन। दूसरा पार्ट यानी समझ लीजिए अगर नंबरिंग करनी है तो यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वेशन नंबर वन, ये हो गया हमारा टू। तो पहले सेकंड पार्ट में by definition of electric intensity and electric flux we can write electric intensity is equals to phi upon area. दोनों डेफिनेशन हमारे पास है। तो फाई अपॉन एरिया हमने लिख लिया। तो फाई अपॉन एरिया के बाद में हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, फाई की। तो phi is equals to E dot D S. कोई डॉट प्रोडक्ट के टॉपिक को नहीं निकाले इसलिए मैंने डॉट प्रोडक्ट को कंसीडर ही कर लिया था। तो डॉट प्रोडक्ट को कंसीडर करते हुए डॉट प्रोडक्ट के लिए हम क्या लिखेंगे, E D S cos theta. Integrate क्यों किया, क्योंकि इंटीग्रेशन फॉर कंप्लीट सरफेस, ये सिर्फ डीएस के लिए नहीं है, डीएस तो इतना ही है ना, तो कंप्लीट सरफेस के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, हमें इंटीग्रेट करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? तो integration of E D S into cos theta. अब थीटा कौन सा है, theta is the angle between E and D S. तो देखिए ई यहाँ से निकल रहा है, डीएस यहाँ पे है, यानी सरफेस एंड पी इनमें का एंगल कितना है हमारे पास बेटा, जीरो है। तो कॉस जीरो की वैल्यू कितनी है, वन। तो इक्वेशन बना phi is equals to E into integration of क्या है, डीएस है। इंटीग्रेशन ऑफ डीएस यानी सरफेस का इंटीग्रेशन जिसकी वैल्यू मैक्सिमम है। सरफेस कौन सा है, स्पीयर है। अगर सरफेस स्पीयर है तो इंटीग्रेशन ऑफ डीएस कितना बनेगा, four pi R square. Equation समझ में आ गया? यानी फाई की एक वैल्यू मिली हमें क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, दूसरी वैल्यू क्या मिली, phi is equals to E into four pi R square. अब ये दो वैल्यूज क्यों निकाले, क्योंकि हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, ई की। What is E? E is electric intensity. So from equation one and two we can compare phi as Q upon epsilon zero is equals to E into four pi R square. E की वैल्यू निकालने के लिए four pi R square denominator को गए तो E is equals to Q upon epsilon zero four pi R square. और अच्छा लिखने के लिए इस एक्सप्रेशन को हमारे कॉमन फैक्टर में लाने के लिए हमने कैसा लिखा, E is equals to one upon four pi epsilon zero Q upon R square. अब ये स्मॉल आर क्या इंडिकेट कर रहा है, small r is the distance from the centre. अगर ये पॉइंट पी यहाँ पे आ जाए तो स्मॉल are के बदले क्या लिख सकते हैं हम? कैपिटल आर। उसे स्पेशल केस में हम मेंशन करेंगे ही। तो लेकिन इस एक्सप्रेशन को लिखना कैसा है समझ में आ गया। अब कल से क्या होगा, एक्सप्रेशन हमें खत्म नहीं हुआ है, हमें अभी कंप्लीट करना है कि हम यहाँ पे एक और टर्म इसी एक्सप्रेशन को एक दो इक्वेशंस में लिख के देखने की कोशिश करेंगे ताकि हम अच्छे से इसके यूज टू हो जाए। एक्सप्रेशन यहाँ पे आ गया, E is equals to one upon four pi R square Q upon R square. अगली एक टर्म तैयार करेंगे, ये समझ में आ गया बेटा आपको? तो पोज दू, अच्छे से लिखा है। तो पहले हमेशा याद रखना, पहले अकॉर्डिंग टू Gauss theorem और दूसरी by definition of electric flux and electric intensity. और डीएस सरफेस, कौन सा सरफेस है? स्फेरिकल सरफेस, तो डीएस का इंटीग्रेशन कितना बना? फोर पाई आर स्क्वायर. आ गया समझ में? यही इसकी ट्रिक थी। अगर हम क्या करें बेटा, तो कोई टेंशन नहीं, पीछे ले लीजिए जिसका रह, रह गया था, पीछे ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैं यहां पे एक टर्म इंट्रोड्यूस करूंगा और वो टर्म है बेटा सिग्मा। अगर हमारे पास ई की वैल्यू आ गई तो हम लिख लेते हैं one upon four pi epsilon zero Q upon R square हो गई। इसे कभी कभी हम क्या लिख सकते हैं, E is equals to one upon four pi epsilon zero K Q upon R square. K क्या है? के इज डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। अब डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कितना है एयर का? वन है, तो उसे लिखने की जरूरत नहीं है। यहां पे एक नई टर्म मैं डालता हूं सिग्मा। सिग्मा, सिग्मा उसे क्या कहेंगे हम? सरफेस चार्ज डेंसिटी। देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या है? सरफेस चार्ज डेंसिटी, यानी चार्ज अपॉन एरिया। और स्फीयर के लिए कितना होगा? Q upon four pi R square हो गया। अगर हम इस इक्वेशन को लिखने की कोशिश करें, यानी ई को इस इक्वेशन में लिखने की कोशिश करें, that one upon four pi epsilon zero Q upon R square, यानी यहां पे तो हम क्या लिख सकते हैं, but Q upon four pi R square can be represented as sigma. Sigma क्या हो गई? Surface charge density. तो हमारी इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की value Q upon four pi R square के लिए क्या हो सकती है? देखो सिग्मा अपॉन क्या बच गया, four pi R square, sigma upon क्या हो गया, एप्सिलॉन जीरो। आ गया समझ में आपको? तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो ये भी हमारी वैल्यू हो सकती है जब हम कैलकुलेट वहां पे करें। और ये कब होगा? When small r is equals to क्या होगा, कैपिटल आर, क्योंकि स्मॉल are पे तो नहीं होगा ना, ये जो सब डिस्ट्रीब्यूशन है वो कहां पे है, कैपिटल आर पे ही डिस्ट्रीब्यूशन है। तो कैपिटल आर का डिस्ट्रीब्यूशन अगर स्मॉल are और कैपिटल आर एक हो गए यहां पे होगा, तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी की वैल्यू क्या आ सकती है, E is equals to one upon four pi epsilon zero Q upon capital R square और इन terms ऑफ sigma हम इस वैल्यू को यहाँ पे भी लिख सकते हैं that sigma upon epsilon zero where small r is equals to क्या हो गया, कैपिटल आर। इस सिग्मा की भाषा में भी कभी-कभी इक्वेशन हमें क्या हो सकता है, दिख सकता है कि हमें ऐसा भी इक्वेशन आएगा। अगर आप कहेंगे कि सर इस इक्वेशन को, यानी हमने अगर इसको बाजू में कर लिया और इस इक्वेशन को ही इन terms ऑफ sigma लिखा है तो क्या हो जाएगा, तो बेटा यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, sigma is equals to Q upon four pi capital R square है, तो यहाँ पे क्यू की वैल्यू निकाल लेनी पड़ेगी, sigma into four pi capital R square, और इस क्यू की वैल्यू यहाँ पे डालेंगे हम E is equals to one upon four pi epsilon zero, small q की वैल्यू निकाली, sigma into R square into four pi, क्योंकि फोर और सिक्स आपको सिक्स दिख सकते हैं इसलिए मैंने वैसा लिखा, क्यू की वैल्यू अपॉन आर स्क्वायर, क्या क्या cancel, four pi four pi क्या हो गए, कैंसिल हो गए, तो बचा क्या, E is equals to sigma R square upon epsilon zero into R square. अब देखिए अगर small r is equals to capital R होगा तो आर आर क्या हो जाएँगे, कैंसिल हो जाएँगे, और E is equals to sigma upon epsilon zero. ये मैंने बाद में जो इक्वेशंस बताए हैं वो सब क्या हो गई हमारे लिए, केसेस हो गई। ये एक केस हो गई इन terms ऑफ sigma, एक दूसरी टर्म हो गई इन terms ऑफ हमारे लिए क्या आ गया वो, in terms of when r is equals to capital R. ये सब हमारे पास इक्वेशंस आ गए। यानी हम अगर इन सबको टैली कर ले बेटा तो हमारे पास जो इक्वेशंस बनते हैं वो ये बनते हैं, इनलिस्ट करते हैं एक बार कि सबसे पहले पहला when small r is the distance of P, इसके लिए इक्वेशन निकालेंगे E is equals to one upon four pi epsilon zero small q upon R square. इसे हम लिख कैसे सकते हैं, और one upon four pi epsilon zero K small q upon R, R square, फिर के इज डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट। अगले भाषा में in terms of, of sigma, sigma क्या है, सरफेस चार्ज डेंसिटी, तो क्या बनेगा, E is equals to sigma R square upon epsilon zero R square. ये हो गया हमारा in when small r distance पे है। जब small r is equals to क्या बन गया, कैपिटल आर, तो हमारा इक्वेशन क्या बनेगा, E is equals to one upon four pi epsilon zero Q upon capital R का क्या बनेगा, स्क्वायर बनेगा। और स्मॉल are और कैपिटल आर होगा तो E is equals to क्या होगा, सिग्मा अपॉन क्या, एप्सिलॉन जीरो। ये जो मैंने बात में बताया ये आपको एमसीक्यूज के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। इस टाइप का एमसीक्यू स्टेट बोर्ड में भी आता है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी बहुत ज्यादा आता है, तो इस पे ध्यान रखिएगा। अगर पॉइंट पी इसके अंदर चला जाए If P is inside, अगर P is inside है तो इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी कितनी होगी उस पे? जीरो होगी, क्योंकि हमारा स्पीयर कहां से चार्ज्ड है? आउटसाइड से चार्ज्ड। समझ में आ गया बेटा? ये था हमारा एक्सप्रेशन। इसे लिखिए, दो से तीन बार देखिए, आराम से हो जाएगा। और मुझे लिख के भेजते रहिए, पढ़ते रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और बेटा पढ़ते रहिए रोज। इलेक्ट्रोस्टैटिक बहुत आसान है, मैं और भी आसान करने की कोशिश करूंगा। पढ़ते रहिए, मैं पढ़ाता रहूंगा। Thank you.